बैंक निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मार्केट अपना क्लोज दिया 46,834 पे, जो कल के क्लोज से लगभग 191 पॉइंट नीचे आया है। मैंने कल जो वीडियो मैंने अपलोड किया था बैंक निफ्टी के बारे में, मैंने ये देखिए कल का थंबनेल, मैंने साफ कहा था मार्केट खुलते ही आएगा रिवर्सल, और आज वही हुआ। मार्केट जैसे ही खुला, मार्केट शुरुआत में नीचे तो आया और बाद में इसी ट्रेंड लाइन को छू के जो मार्केट में हमने तेजी देखा, सीधा 500 पॉइंट का तेजी था वो। देखिए, जब तक आपको इस ये कैसे हुआ, मैंने क्या सोचा था, मैंने वीडियो बनाते समय भी आपको यही कहा था, इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन गुजर रहा है, मार्केट यहां से जरूर इस ट्रेंड लाइन को इज्जत देने के लिए रिस्पेक्ट करेगा, मार्केट यहां से वापस भी जाएगा। और मैंने जो ऑप्शन चेन का एनालिसिस किया था, मैंने उसमें आपको ये साफ कहा था कि 47,200 पे, 47,100 पे यहाँ पे कॉल राइटर बहुत ज्यादा मात्रा में है, मार्केट इसको क्रॉस नहीं कर पाएगा। और आज क्या हुआ, आज वही हुआ, मार्केट 47,200 के पास से मार्केट वहां से फिर वापस चला आया, वहां पे सस्टेन ही नहीं कर पाया। तो कुल मिला के मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि गिरावट का जो सिलसिला था, अब मार्केट ने कम से कम हमें 5 दिन लगातार गिरावट के हमें पिक्चर दिखाया है। अभी आगे क्या सवाल आता है, आगे क्या, मार्केट बहुत बहुत ज्यादा शानदार जगह पे है। क्यों? क्योंकि मार्केट अब लगभग लगभग पूरी तरीके से मार्केट पहुंच चुका है अपने स्पेशल बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे। यहां से मार्केट में पूरी तरीके से संभावना दो बनती है। एक कि मार्केट यहां से पिछले 2-3 बार जो मार्केट ने किया ऊपर चला गया, ऊपर चला गया, इस बार भी मार्केट वही कर सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मतलब फिलहाल आज का जो कैंडल है इसको अगर देखेंगे तो इसके हिसाब से ये हो रहा है कि मार्केट में मार्केट का अगर इस ट्रेंड लाइन के पास ही अगर खुलता है, देखिए जहां पे मार्केट बंद हुआ है और वहां से इस ट्रेंड लाइन की दूरी बहुत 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 कम है। देखिए अगर मैं आपको बताऊं तो ये 14 तारीख है और ये 15 तारीख है, तो 15 तारीख होगा यहाँ पे। तो मार्केट अगर फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के तुरंत बाद मैं आपको थोड़ा और जूम करके बताता हूं तो आपको चीजें और क्लियर हो जाएगी। जैसे कि आज देखिए ये ट्रेंड लाइन यहां से गुजर रहा है, ठीक है, मार्केट शुरू हुआ और मार्केट गैप डाउन शुरू हुआ और फिर यहाँ पे आया, जैसे ही टच किया मार्केट तुरंत यहाँ से भाग गया। यही कल होगा, कल भी यही होगा कि मार्केट अगर यहाँ पे भी अगर फ्लैट भी खुलता है, गैप डाउन भी खुलता है, जैसा ही ट्रेंड लाइन को टच करेगा 15 तारीख को, मार्केट यहाँ से धड़ाम करके एकदम सीधे ऊपर चला जाएगा। और यही वो समय होगा जब आपको फिर क्या लेके काम करना है, बेशक आपको कॉल लेके काम करना है। लेकिन ये किस लिए? क्योंकि मार्केट अभी बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे है, क्योंकि ये जो लेवल है ना 46,800 का, ये बहुत स्ट्रॉन्ग पोटेंशियल वाला लेवल है। यहाँ पे मार्केट इतने आसानी से गिरने देगा ही नहीं मार्केट। हाँ, गिरने कब देगा, कब गिरावट आती है वो भी मैं आपको बता देता हूं।
अगर कल ही के कल सेलर्स की संख्या अगर ज्यादा हो जाती है और मार्केट ने किसी कारण यहाँ पे थोड़ा देर कंसोलिडेट किया, ये कल के कल नहीं हो सकता है, हाँ एक आध एक दो दिन अगर कंसोलिडेट, जैसे कि कल शुक्रवार है, फिर सोमवार है, फिर मंगलवार है, तो दो तीन दिन अगर मार्केट यहीं पे अगर कंसोलिडेट कर जाए और फिर अगर गिरावट देगा तो गिरावट ज्यादा बेहतर और बड़ा होगा। कल का क्या हो सकता है, कल अगर मार्केट नीचे आता भी है तो संभावना होगी मार्केट वापस चला जाए बायर्स को ट्रैप करने के लिए। हाँ, अगर मार्केट कल इस ट्रेंड लाइन के नीचे अगर क्लोज देता है तो जाके एक हमें हमारे सामने और ज्यादा एक कंडीशन बहुत ज्यादा स्पेशल हो जाएगी कि हाँ मार्केट गिरावट की ओर है। लेकिन जब तक मार्केट अब इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन करके किसी भी एक दिन, कोई भी एक दिन मार्केट को इसके नीचे क्लोज होना पड़ेगा, तभी जाके मार्केट में हमको बड़े ट्रेड्स और नीचे की तरफ मिलेंगे। अदरवाइज अभी मार्केट में जितना भी पुट लेके, जैसे मैंने आपको कल भी कहा था कि जब तक अब मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन नहीं देता है तब तक पुट के पुट में मजा नहीं आएगा, मार्केट बार बार रिवर्स करता जाएगा, क्योंकि 46,800 पे लगातार मार्केट को यहाँ पे पुट राइटर ज्यादा मिलते जाएंगे और एक्युमुलेट भी उतना ही होगा। देखिए आज मार्केट लगभग लगभग फिर से इसी जगह पे बंद हुआ है। हम ऑप्शन चेन तो जरूर चेक करेंगे, वहां पे भी हम ये एनालिसिस करेंगे कि मार्केट अभी किस पोजीशन पे सबसे ज्यादा पुट राइटर्स बैठे हैं। और ये सिर्फ ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आप मार्केट खुलने से पहले पुट राइटर्स देख लिए और जैसे ही मार्केट खुल गया आपने उस हिसाब से ट्रेड ले लिए और आपको पैसा मिल गया, ऐसा नहीं होता है। तो फिर कैसा होता है, मार्केट खुलने के कम से कम तीन मिनट तक आपको इंतजार करना होता है, क्योंकि मार्केट खुलने के बाद तीन मिनट बाद जो एक बार और आप रिफ्रेश करेंगे तो फिर जो डेटा आपको दिखाएगा वो बड़ा स्ट्रॉन्ग डेटा होता है। उस समय अगर आप देखेंगे कि पुट राइटर्स बढ़ गए हैं, जब तक आपने तीन मिनट बाद, मतलब मैं बात कर रहा हूं नौ बज के अठारह मिनट की, अठारह मिनट पे जब आप दोबारा चेक करते हैं ऑप्शन चेन को, तब अगर फिर भी आपको यहाँ पे 46,800 पे अगर आपको बहुत ज्यादा पुट राइटर्स अब फिर भी दिखता है तो फिर बिल्कुल बड़ी तेज गारंटी के साथ आप ये समझ लीजिएगा कि मार्केट में फिर से आज हमको एक अपसाइड दिखेगा। आज की बात करेंगे तो मार्केट जैसे ही खुला, शुरुआत का तीन मिनट आपको याद है क्या हुआ था, मार्केट सीधा नीचे गिरा था, एकदम सीधा सीधा नीचे गिरा, और जितने तेजी से नीचे गिरा मार्केट उतने ही तेजी से फिर ऊपर भी गया। कारण कि मार्केट को स्ट्रॉन्ग यहां से एक धक्का मिला था। कहां से, लगभग फाइव, मुझे जितना याद आता है 580 तक मार्केट नीचे आया था, फिर वहां से मार्केट फिर से बुलिश हो गया। यह ठहरने नहीं वाला था, क्यों? क्योंकि यहाँ पे 800 पे पुट राइटर बहुत ज्यादा थे। सस्टेन अगर कर जाता, अगर शुरुआत का 15 मिनट भी अगर मार्केट आज क्लोज के नीचे रह जाता था, या मैं बात करूं अगर 800 के नीचे 15 मिनट भी अगर मार्केट रुक जाता था तो मार्केट में आज ही की आज हमको और बड़ा सेलिंग देखने को मिलता, लेकिन मार्केट ऐसा किया ही नहीं। <coughs> पांच मिनट के टाइम फ्रेम में मैं आपको दिखाऊंगा कि मार्केट बहुत जल्द तुरंत वहां से फिर वापस चला गया। इसलिए मार्केट देखिए, आज मार्केट जहां से शुरू हुआ ऊपर गया, नीचे आया और लगभग लगभग वहीं पे खत्म हो गया जहां से मार्केट की गिरावट शुरू हुई थी, और मार्केट आज वहीं पे आके खत्म हो गया है। इसका मतलब क्या है, आज पूरी तरीके से बायर्स और सेलर्स दोनों बड़ा अच्छा कमा के बैठे, दोनों ने मार्केट को बीच मझधार में छोड़ा है। अब आ, वो ये सोच के छोड़ दिए कि देखते कल बायर्स बायर्स को कैसे ट्रैप किया जाए। आपको बस ट्रैप नहीं होना है, अगर ट्रैप नहीं होना है उसके लिए क्या क्या हम करते हैं देखिए। अब ये सब सबसे पहले हम ऑप्शन चेन को एक बार देख लेते हैं ताकि हम कल के बारे में और अच्छे से एक फिक्स्ड डेटा, सॉलिड डेटा को हम समझ पाए। देखिए कल हमने देखा था कि मार्केट में 46,800 पे बहुत बहुत ज्यादा पुट राइटर्स था। आज क्या हुआ, मार्केट कैसे काम करता है देखिए। जैसे मार्केट शुरुआत खुला और मार्केट गिरा और पांच छह सौ को क्रॉस करके 500 के रेंज में जैसे ही आया था 570, 580, 590 के, तो यहाँ पे 46,800 पे जितने पुट राइटर्स थे उनका सबका एसएल हो गया हिट, और दिन भर के अंदर यहाँ पे पोजीशन फिर बना ही नहीं। ये देखिए 46,800, यहाँ पे अगर पुट राइटर्स देखेंगे तो 46,000, कॉल राइटर देखेंगे तो 42,000। मतलब बहुत साफ है, इस बात को समझिए आप कि कल मार्केट में गिरावट की जो संभावना है वो ज्यादा है। वो ज्यादा क्यों है, किस लिए है, एक एक करके आप बात को समझेंगे। उससे पहले देखते हैं कि मार्केट में पुट राइटर्स अब कहाँ है सबसे ज्यादा। वो हम पाएंगे कि मार्केट में 46,500 पे जाके सबसे ज्यादा पुट राइटर्स जो अड़सठ हजार है और उसके मुकाबले में कॉल राइटर्स सिर्फ 17,000 है, और इससे पहले इतने बड़े-बड़े नंबर्स है ही नहीं। तो कुल मिला के अभी जो बाय डिफॉल्ट सपोर्ट है हमारे लिए वो हो जाएगा 48,000। इसी के साथ अब जो मैंने आपको ट्रेंड लाइन दिखाया था, मार्केट वो ट्रेंड लाइन को जैसे ब्रेक करेगा कल, आपको और तेज मोमेंटम आपको वहां से देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं कि ये तो हो गया ऑप्शन चेन की बात है, लेकिन मैंने आपसे जो कहा है कि मार्केट सबसे पहले अगर किसी को इज्जत देगा वो देगा आपको ट्रेंड लाइन को। अगर वहां से मार्केट वापस भी जाता है तो मार्केट के सामने अब क्या रहता है, सबसे पहला जो बड़ा कॉल राइटर की जो जगह होगी वो कहाँ है, वो है मार्केट के 47,200 पे। देखिए यहाँ पे लगभग छप्पन हजार कॉल राइटर्स है, उनके मुकाबले में सिर्फ 12,000 पुट राइटर्स है। मतलब मार्केट का जो साइज है वो सीधी सीधी अगर मैं बात करूं तो फिलहाल 350 पॉइंट का, फिलहाल नीचे की ओर बात करेंगे तो ट्रेंड लाइन जा रहा है, ऊपर की ओर बात करेंगे तो 47 47,200 पे सबसे ज्यादा अभी कॉल राइटर्स है, तो मार्केट का जो साइज हो गया वो छोटा हो गया है। ये साइज कल बढ़ सकता है अगर मार्केट आज के क्लोज के नीचे और साथ ही जो ट्रेंड लाइन गुजर रहा है उसके नीचे अगर शुरुआत के 15 मिनट भी अगर सस्टेन कर जाए, इस नंबर को याद रखिएगा, पहला 15 मिनट अगर ट्रेंड लाइन के नीचे सस्टेन कर जाए तो मार्केट में हम एक अच्छा खासा फॉल कल ही देख सकते हैं। फॉल का सिलसिला भी खत्म नहीं हुआ है। मैंने जो रिवर्सल की बात की थी वो रिवर्सल आ, आज आ भी गया है। अब मार्केट क्या करने वाला है, मार्केट के आपके सामने मैंने दोनों बातें रख दिया है कि मार्केट ट्रेंड लाइन को अगर मार्केट फॉलो करता है तो ट्रेंड लाइन को छू के फिर वापस ऊपर की दिशा में जाएगा, लेकिन अगर टिक नहीं पाया तो मार्केट वहां से फिर दोबारा फॉल करेगा। इसलिए आपको दोनों तरफ का नजरिया बना के रखना है। जब तक मार्केट ट्रेंड लाइन के ऊपर है पुट के बारे में नहीं सोचना है, जब तक मार्केट ट्रेंड लाइन के नीचे चला जाएगा तब आप दोबारा पुट के बारे में सोच सकते हैं। हाँ, आपको स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ये भी मिल जाएगा, अगर मार्केट ऊपर जाता है तो 47,200 के पास से तो ट्रेंड लाइन गुजर भी रहा है, वहां से आपको दोबारा पुट लेने का मौका मिलेगा। लेकिन जब तक नीचे वाला जो लाइन है जो 46,800 के पास मार्केट है, जब तक मार्केट इस लेवल के ऊपर रहेगा तब तक आप पुट मत सोचिएगा। अभी हम सबसे पहले क्या करेंगे, अब थोड़ी देर हम अपने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं, वहां पे भी मैं आपको कुछ नया और अच्छा दिखाने वाला हूँ। चलिए चलते हैं। अब हम आ गए हमारे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। अभी अगर आप देखेंगे तो ये 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे जो 13 तारीख 12 तारीख से जो मार्केट एक और इंट्राडे का जो ट्रेंड लाइन जो स्थापित करते हुए आ रहा है, मार्केट उसको बहुत अच्छा खासा रिस्पेक्ट देते हुए मार्केट नीचे की दिशा ही लगभग बढ़ता जा रहा है। अब देखिए मार्केट का क्लोज कहाँ पे है, आज का लगभग यहीं पे है। तो सबसे पहले हम साथ ही साथ यहाँ पे मैं आपको आज का लो और क्लोज दोनों यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ क्योंकि आज का बड़ा जरूरी होगा। देखिए अब मार्केट एक चैनल के अंदर है, ये पूरी तरीके से ये फनल देख ले ट्रायंगल। अब मार्केट जब तक ये दोनों में से किसी को भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा ना, मार्केट में तेज आपको मोमेंटम देखने को मिलेगा। अब मान लेते हैं कि आपका कल का नो ट्रेड जोन कौन सा होगा, सबसे पहले उस बारे में बात करते हैं। अब जब तक देखिए मार्केट ये एक लेवल है, ये कौन सा लेवल है, ये आज का क्लोज है 46,834। ऊपर का अगर आप देखेंगे तो मार्केट का सबसे ज्यादा ये जो लाइन है, यहाँ पे जो लाइन गुजर रहा है ट्रेंड लाइन, यहां से मार्केट या तो रिवर्स करेगा या तो मार्केट उसको ऊपर ले जाएगा। अगर मार्केट इस, इस लाइन को अगर हम देखते हैं तो कल का 15 तारीख है, तो सबसे पहले इस लाइन को हम पहले समझ लेते हैं कि मार्केट कहाँ पे है। तो देखिए मतलब 47,067 कुल मिला के ये बाय डिफॉल्ट रेजिस्टेंस भी है। मार्केट कल जब खुलेगा यहां से और अगर ऊपर की दिशा में शुरुआत में ही जाता है तो हमको फिर यही पे सबसे ज्यादा कल कॉल राइटिंग, एक तो हमने पहले डिस्कस कर लिया कि 47,200 पे तो कॉल राइटर है ही, साथ में कल मार्केट जैसे ही ट्रेंड लाइन के पास पहुंचेगा मार्केट को फिर 47,000 पे मार्केट को बहुत अच्छा कॉल राइटर मिल जाएगा। आपको यहां से फिर एक पीई लेके काम करने का मौका मिलेगा, उससे पहले नहीं। उससे पहले मार्केट पूरी तरीके से नो ट्रेड जोन में होगा। अगर फ्लैट खुलता है या फिर मार्केट गैप अप खुलता है, याद रखिएगा ये जो डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का फासला है कितना कितना 47,063 से लेके 46,850, इस बीच में ये जो ये जो नंबर है ना, इस बीच में कल ट्रेड मत करिएगा। एक तो सबसे पहला कारण कि मार्केट इसके बीच में अगर जब तक होगा तब तक आपको वापस ज्यादा आपका प्रीमियम बढ़ेगा नहीं, भले ही मार्केट पे आपको मोमेंटम दिखे ना दिखे, ज्यादा चांस तो होता है मार्केट का कंसोलिडेट करने का। अब मार्केट अगर इसको ब्रेकडाउन देता है 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे तो ही जाके आपको यहाँ से बड़ा ट्रेड मिलने वाला है, क्योंकि एक बार ट्रेंड लाइन अगर मार्केट ब्रेक करता है तो मार्केट में बहुत अच्छा खासा आपको बाइंग देखने को मिलेगा, इस बात को याद रखिएगा। साथ में हम बार बार हम ये भी डिस्कस कर रहे थे कि मार्केट में हमको एक नीचे की तरफ भी अगर मार्केट आता है, लेकिन नीचे की तरफ कब आएगा मार्केट, जो आज का लगभग लगभग आज का लो लगा था, आज का लो लगा है कहां पे 46,581। याद रखिएगा कल जब तक मार्केट इस इस लेन इस लाइन के नीचे अब नहीं आता है, कम से कम यहाँ पे दो कैंडल तो भी मार्केट को क्लोज करना पड़ेगा। या मैं बात करूं डे टाइम फ्रेम पे तो डे टाइम फ्रेम पे भी मार्केट को क्लोज करना पड़ेगा, तब जाके हमको गिरावट कल दिखने वाला है। उससे पहले पीई लेके काम करने का कोई सेंस बनता नहीं। मार्केट अगर गैप डाउन भी खुलता है तो इस जगह से दोबारा मार्केट बाउंस बैक कर जाएगा, याद रखिएगा। इतने ये आठ एट थर्टी फोर है, forty six thousand eight thirty four, नीचे का लो कहां पे लगा है 46,581। तो 200-300 पॉइंट भी मार्केट अगर नीचे गैप डाउन होता है तो भी मार्केट में हमको बुलिश ही नजर आने वाला है कल। इस बात को याद रख के काम करिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैं आपसे अगली वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।